हेलो एंड वेल्कम टो रेस अकेडमी ओफीशियल साथ स्रीकाल सरन वस्ते अदाब सो रेस अकेडमी ते तो अड़ा स्वागता है जैकर तुसी नवे ओ रेस अकेडमी ते चैनल लो सब्सक्राइब कर लो नाल दाव द्या करो बैल एकन तांके तो अनुआ वाली है सारी याँ नोटिफिकेशन मिल सकड़ रेस अकेडमी ओफीशल दी एप्लिकेशन आज़ेड़ तुसी इंस्टाउल कर सकते हो एप्लीकेशन जदो घ्रह रोज अपडेट अनुआ ज़ा दजी है और तुसी आपकमिंग एखजाम जो भी है तुसी एप्लीकेशन करो मिल स्बैसा यह नोलेज हो थी मिल जान गया, so basically cooperative bank वास ते काफी ज़ना नूँ प्रॉब्लम आ रही है, banking awareness देविच, so अपपा अज banking awareness दे कुछ question करांगे, जिनना नूँ पढ़ दे हुए, अपपा कुछ ना कुछ हो दा theory part भी पढ़ांगे, क्योंकर जेकर theory part पढ़ ले ता question अपपा ज् explanation, so कन खोल के बास एनी की चीज़ तुसी सामझने है, के to the point पढ़ना गा, banking awareness, bank term तुसी बहुत पढ़ साकते हुए, but फैदा किया, के जेकर तुसी अगजाम दे वेच जड़ा कुछ आऊगा, अप उन्ना दे to the point याँए, के point, exam point भी तो basically पढ़ना गा, right, so आपा कर देए, स्टाट, पहला question तो आड़ी सक्रीन ते, आ रहे हागा, ATM setup, owned and operated by non-banking entity are called as, basically question किया हो, काफी जाने प्रोब्लम हो, क्योंके banking awareness देना लपा, जोड़े नहीं होंदे, इस करके अखी लग दिया, but समझा, और दी मैं कौशिश करूँगा, के बिल्कुल सेंपल पा, आशा दे व banking, non-banking entity दा मतलब के एहें कोई bank नहीं है, but ATM है, उन्हों तुसी कहोंगे, भी bank है नहीं, but ATM है, हुंदा की है, के जदो non-banking दा मतलब, जेड़ी कोई company है, for example, आपा race academy official कहा दिने है, एक के company है, registered company है, एहे company जेकर अपना ATM खोलना चाहेता, उन्हों कहांगे, आपा non-banking entity, हो दूँगा, ता मैंनों कोई ना कोई bank sponsor करूगा, हाँ, ता मैंनों जे SBN sponsor कारता, मैंनों ICIC sponsor कार साकदा, मैंनों PNB sponsor कार साकदा, मैंनों HDFC sponsor कार साकदा, मैंनों कोई भी bank sponsor कार साकदा, ता उन्हों, जदो सिदी जी गला, जेकर मैंनों कोई bank facility यां दाऊगा, प्रवाइड कर करवा हुगा तो ऑफिसली गला में उन्हें पैसे देने पहनगे ता कहन दा मतलव किया कि जदो अपा फिसलिटी लेने या नॉन बैंकिंग अपना ब्रेंड चलाओन वास्ते जिए फॉर अपर रेस अकाडमी ओफिशल एप्लिकेशन है स्पांसर कौन कर रहा क्लास प्लस का अधिया त़ा चलवोट एटेमों साumbsर कर रहा है वोट अपनों दिला ने सपांसरव कर रहा है हो इना नों की वैदा होट उना थाब्रेंड आ Indie Cash, Tata Company नहीं पता, Indie Cash है न दे वेच भी चाके तुसी ओही सारीयां चिज्जा प्रसीड कर साग़ जाए सामझ लाद दूस मेरे साब नो तुसी यह चीज नो समझ गए होंगे So ATM Setup Owned and Operated by Non-Banking Entity called as White Level एसे तरीक के देना ब्राउंड लेबल हुंदा, ग्रीन लेबल हुंदा, ओरेंज लेबल हुंदा, येलो लेबल हुंदा सो इनना बरे आप जान लेने है तांके जेकर इनना तो भी कॉस्चन पुछा जावे ता आप अनसर लाँ सकीए So सामझ गे जेकर ATM Setup Owned and Operated by Non-Banking Non-Banking Entity उनना अपकी कहांगे White Label कहांगे, सामझ लागी, चलो, आपका हुने चाल देया, थोड़ आजा इनना दी, जेने के जिम्हें कहांदे हुंदे भी Explanation होर पढ़न वास्ते, तांके होर कॉस्चन पुछे जानता, अपका अनसर लाँ सकीए, जवे के पहला किया, White Label अपका पढ़ लिया, कि Non-Banking Financial Corporation, जिड़ा हैगा, Companies होण गया, All Services are known as White Label हो गया, Yellow Label ता मतलब किया, Yellow Label तुसी E-Commerce, यानि digitally, जदो payment कर दे हो, जदो तुसी किते जानने होगे, obviously गला मार्किट दे जानने हो, तुसी किसे शौप करने जाने हो, शौपिंग करने जानने हो, बेसिकली, ता उथे तुसी E-Commerce Facility नो यूज कर दे हो, ता ओस ATM नो की कहना है, बेसिकली आपा, Yellow Label ATM, राइट ह ATM किया, these ATM's are not owned by the bank, instead they are taken on lease to provide the service to the customer, होने इथे किया कि बेंक का जड़ा हो, आप नी यूज कर दा, यानि आप ATM नी खोल दा, वो करायते दे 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 दा, अपनी property, यानि अपा बेंक दा, ब्रेंड यूज कर लांगे, होने बेंक नो जे कर मानलो अपने, मानलो कोई भी बेंक HDFC bank होने अपना ATM में लवना है, अपना ATM में लवना होने उन्हों सारा खर्चा करना पूगा, HDFC bank सारा कुछ करना पूगा, ता वो की कर दा, third party नू कह दे दे किसे, third party नू कह दे दे, भी तुसी साथे नाम दा, HDFC दा, जेड़ा हैगा, ओहो पाई लालो, ते जेड़ा थो न पार्टी द्वारा होन कीता है यांदा, so brown label ATM, third party द्वारा, इस तो बाद आगे तो औरेंज लेबल होन, औरेंज लेबल केदा होनदा, औरेंज लेबल दीज ए ATMs आर यूजड इन दा, शेयर ट्रांजक्शन, शेयर ट्रांजक्शन जित्थे, बेसिकली होनदा होनदा होनद औरेंज लेबल केदे, याद रखना, जेकर शेयर ट्रांजक्शन देना होनदा होनदा, औरेंज लेबल होनदा, जित्थे सर्फ वूमन यानि औरता जड़ियां वो यूजड कर साकती है, यानि इस ATM आर मींट ओनली फोर वूमन, यानि वूमन फीमेल या जड़ियां आरता ह करने सोखे हो जाणगी, सामद लागी न, सो वाइट लेबल तो अनुमें दासता कि नौन बेंकिंग फननशियल इस्टिटूट जेमें सब तो पहला जेकर पुछा जावे, ताटा इंडी कैश, पुछा जाओगा है, वाइट लेबल एटिम सब तो पहला केड़ा सी, टाटा ग्री लेबल अटिम, एस्टो बाद आगया, एटिम विच प्रोजज़ फोर शेयर ट्रांजैक्शन आगया, शेर ट्रांजेक्शन शेर ट्रांजेक्शन अपा की केने पाई ओरेंज यानी चौथा ओप्शन ओरेंज लेबल एट्यम ओरेंज लेबल एट्यम ओके हो गया next आगे दा ATM which is provided, the ATM which is provided e-commerce transaction, e-commerce transaction ता एदा किया होगा yellow label, yellow label, yellow label, yellow label जड़ा हैगा ATM, right, so important है यानि e-commerce transaction होगया, right होगा yellow label, सामझ लागी, होण जे कर आप ब्राउन लेबल दीगाल करी ता ब्राउन लेबल यानि कि जड़ा थर्ल्ड पार्टी कोई भी ओस नू लीस ते लेले ATM बगरा चलाओ दीगा, ते एक pink label होगया, pink label नाल दीगाल कर लो कि pink label होगया, कि सिर्फ women वलो यानि और ता वलो women वलो यानि कि जड़ा, access कीता जांदागा, right होगा, मेरे साव दिनल चंगी तरह सामझ देगे होगे, चलो, next आप कर दिया, ATM on wheels, ATM on wheels दा मतलब किया, ATM on wheels दा मत इस तो बाद आ गया, question next बहुत ही important, अभी ATM में and any ATM within bank premises is known as, bank premises is the मतलब किया होगा, bank premises is the मतलब bank property, premises is the मतलब property, यानि मानलो आहात वड़ा HDFC bank, आहात वड़ा HDFC bank, इधी property मानलो ए N area वेचे cover कर दिया, N area वेचे किते वी ATM तो आन्नू देखजे, N area वेचे किते वी तो आन्नू ATM दी facility देखजे, यानि N दी property देवेचे ही ATM होगे, for example, so, ओ थवड़ी, थवड़ी property देवेचे केन दा मतलब, so, ओस bank नू अपकी कहांगे, यानि, any ATM जेड़ा के within bank property, premises, bank property उनू अपकी कहांगे, on-site, अपके यानि भी on-site facility है, ओथे जाओ नाली ATM, on-site है, right, so, on-site ATM, होने चीज्जां देख़ो, पढ़ंदे वेचे उही आशा देवेचे दोन में दासरे है, पर जदों एही अपका चीज्जां वैसे रट्टा लाँने है, उदों उख़ा हो जाँ, रट्टा लाके MC के करन देवेचे कोई फैदा नहीं हैगा, जेकर थोड़ा जाओ नालो देटेल पढ़नोंगे, ता फैदेचर होगा, right, चलो ख ATM, off-site ATM, ATM दी full firm ता पता होगी, automated teller machine, याद रख लेओ, ठीक होगा, हुन इथे आगया, इन इंडिया, दा फर्स्ट, फर्स्ट वाइट लेबल ATM, फाइट लेबल ATM अवाज ओपन्ड बाए, ता कीदे द्वारा पाई, एही टाटा, टाटा द्वारा, हुनी में दस कहते हैं, वार वारे पुछा जाओगा, एंड टाटा कंपनी वालों, बैंक और ATM दा नाम की सीगा, इंडी कैश, इंडी कैश, याद रखना, इंडी कैश, ओक होगा, next question आगया, तो अडपाई, बहुत ही important किया, के what does T stands for abbreviation ATM, so ATM दी की हों दिया, automated teller machine, right, so याद रखना, याने T दी ज एलर एदा answer आजावेगा, important है, सामझ लागी पाई चंगी तरह है, बहुत ही important, right होगे, चलो, next यह अपा गल करीए ता, name दा associate body of नबाड, नबाड दी associate body केड़ी है, नबाड दी associate body केड़ी है, पहली है कि या दूसरी है कि यानि पंजम एदा, पंजम अंसर आ जुगा, पह कौन जा, ता कौन तो डा किया है, consultancy services, consultancy services जाते FI तो डा किया, financial services, right, याद रखनागा, नबाड, नबाड, consultancy, consultancy services, लेखता, consultancy services, consultants हुँद है, consultancy services, consultancy services, तो जड़ा आहागा, ए financial, financial, FIN, financial services, financial services, right, तो याद रखनागा, बहुत इंपोर्टेंट है, so associate body के अपने बाड, राइट हो गया, एस तो बाद next आगया पाई, what does R, what does R, what does R represent, ARC, ARC दे वेच, R की रिप्रेजेंट कार दी होन, ARC दी फुलफर्म, पता होनी चाहिदि ARC दी फुलफर्म कीया, asset reconstruction, asset reconstruction company, asset reconstruction company, याणी आरदा मतलब की होगया, reconstruction, so ए फुलफर्म ही याद रखनागा, बास ए नहीं है, जादे detail वेचे जानदी लोड है इनी, right, so reset, sorry, asset reconstruction, जड़ा है गया, तो अड़ा, company होगया, right, so याद रखने, इस तो बाद आगया, nomadic elephant, nomadic elephant, nomadic elephant, a joint military exercise है, nomadic elephant, a joint military exercise है, केडिए country होगा, जीनिा दिवजकार हो थी, बहुत important है, हरे एक चार साल बाद होुदी है, गेडिए country दिवजकार हो थी, जीन्नॐ अपण nomadic elephant केने है, इन्डिया ते ले नंगूलिया दिवजकार हो थी याद रखना तीसरा ओप्षिन है, इंडिया ते मंगोलिया देज कार हों दिया, याद रखना बहुत इंपॉर्टन है, नुमेडिक एलिफेंट इंडिया ते मंगोलिया, नेक्स आगया, Central Board of RBI comprises of how many members, Central Board of RBI दे वच किन्ने मेंबर हों दिया, ते 21, 19, 15, 21 हों दिया, राइट, हुण एदे वच बेसिकली 10 तवादे official member हों दिया, जिन्हों आप कहा साके दिया, जड़े more eminent person हों दिया, बेसिकली, मुशू और परसन परसनल्टिया कहलो, राइट, ते official eminent हों दिया, ते 4 तवादे हों दिया, बोर्ड दे ही member, जड़े RBI दे अंडर हों दिया, उनना दे डिरेक्टर साहब, राइट, ते जड़े 10, 14, 14, ते जड़े 7 हों दिया, ओ हों दिया, non-official, ये भी मुशू और बंदे ही हों दिया, eminence हों दिया, ते एहे बट government द्वारा जड़े है जड़े हों दिया, यानि यहां था RBI दे अंडर हों दिया, जड़े official eminence हों दिया, ते तोड़े board दे member हों दिया, ये तोड़े 14 हों दिया, 7 जड़े government द्वारा अपोइंट कीते जड़े हों दिया, ओ non-official दिया मुशूर बंदे हों दिया, अपने शूर पसनल्टी है, ज जिमें तुसी अपना करांट फिर्द पढ़ दे रहें ने के ननू RBI दे member हों दिया, याद रखना, इस तो बाद आगया, DICGC is a holy subsidiary of whom, so DICGC, पहली कहलता DICGC कीदे अंडर हों दे यह पुच्छागा, यानि subsidiary कीदी हा, दूसरा question भी पढ़लो, BRB NMPL is a holy owned subsidiary of whom, full form मा जुरूर याद रखने कहों के full form पुची जा साके दिया, दुनना दा ही answer RBI या, दुनना दा ही answer RBI या, दुनने ही subsidiary alliance यानि के subsidiaries हा, कि दिया पढ़ा RBI दिया, right, Reserve Bank of India, right हो गया, चो हुन जे कर DICGC दी गाल करूँगा, ता एदा मतलब किया, deposit, deposit insurance, insurance, deposit insurance, insurance credit, insurance and credit guarantee GC, हाँ, guarantee corporation, cooperation, ठीक है, cooperation, so, याद रखना बहुत important है, यानि DICGC दी किया, deposit, देखो सिदी जी गाला है, जे कर उं, direct दमाग देवेच नहीं चीज़ जाओ निया, बाट जयतों banking दे टर्म देनाल सोचोंगे, ता अपने पता लाग जूगा, कि जड़ी डी आउउ deposit ही हो साकता, banking दे टर्म देनाल, is holy owned subsidiary of whom, ता एदा किया जूगा, पाई, एदा भी यान के, याद रखना है, बहुत ही important है, so, important है, याद बेसिकली, जड़ी बारती, मुद्रा, यानि के, note, उदेनाल रेटर करदा, private, limited, ठीक हो गया, तुसी याद रखना है, ओक हो गया, पाई, RBI याद याद रखना है, इस तो बाद ये करा पागल करिये, ता अंडर विच शेक्षन, ता कोच शेक्षन है, जितो कॉष्चन पुछे जा साके देता है, ठीक है, अंडर विच सेक्षन ओफ नेगोशियेबल इंस्ट्रूमेंट, एक्ट 1881, बिल ओफ एक्स्चेंज वार डिफाइन, बिल ओफ एक् सेक्षन बस तो याद रख लो, जड़े के प्रीविच तुसी कह सकने हैं, भी किसे ना किसी एक्षाम देवच आये होया, तो अंडर विच सेक्षन, केड़ा सेक्षन है, नेगोशियेबल इंस्ट्रूमेंट 1881 देवच जड़ा बिल ओफ एक्स्चेंज यानि तो अड़ा ड देवच आएंड चेकख जड़े होता नो छे देवच मिल इस तो बाद आगया क्वेनेज एक्ट बिसिकली जमें मिंट होगे जड़े के कड़ेजांदे या मिंट वगएर हाना, उनना वासते क्वेनेज एक्ट आया, राइट क्वेनेज एक्ट है इन एक्ट कदो होया सी गा सो याद रखना बहुत ही इंपोर्टेंट है, क्वेनेज एक्ट है जड़ा दो ही आर ग्यारा देवचे इन एक्ट होया, राइट है दो ही आर ग्यारा देवच आई थिंक एधी डेट भी एक स्तंबर सी शायद, मेभी, राइट है, चलो खैर, डेट मेभी कह रहे हैं तो शा आ गया, आर बी आई, ओल्टस, हुना, ओल्टस किया है, ओल्टस, नाम तो ही, देखो, ओल्टस दा मतलब है का, ओल्लाइन, टेक्स, ओल्टस दा मतलब ओल्लाइन हो गया, टी दा मतलब टेक्स हो गया, टेक्स अकाउंटिंग सिस्टम, राइट है, अकाउंटिंग सिस्टम, सो बेसिकली RBA दे कंटेक्स्ट देवेच आल्टस यानि जिन्हों अपा कहने ओनलाइन टेक्स अकाउंटिंग सिस्टम ए इंट्रोड्यूस कदों कीता गया सो पाई स्टैटिक पोर्शन आ एज़टिस क्वेचन तो अन्हों जेकर टकर गया था फिर आये कलो भी वदिया हो जुगा तो अटा पेपर राइट अपा कोशिश कर साकते हैं ठीक है कोशिश ही कर साकते हैं कि अपा कट तो कट देना देवेचे बैंकिंग वेरना इससदे ज्यादा तुछ जादे कॉस्टन क पर देया। जदे हो गोल्ड पर देया। जड़ा तो gelecek बेसिकली हो यह ज़िए जड़ियां, बहुत वार पड़िया। Blue revolution बहुत सोखागा, जडा के fish production देना related नोगा जमें green revolution है तो wheat देना related आगया हाँण S3 के दनाल white revolution है तो जडा है तो milk देना आगया, जिननों अपa flood revolution भी basically आदने हाँण ता यह चीज़ा round revolution हो गया तो पटेटो देना related आगया तो इस चीज़ां तोसी जुरूर याद रखने हालां कि में चीज़ां बहुत वार करवाईयां हुई है static portion देवेच So blue revolution is related to fish fish production राइट हो गया इस तो बाद पाई Who among the following Who among the following are eligible to benefit for manrega याद हो गा तो अनो बहुत important manrega बहुत मशूर भी है तो manrega देवेच बेसिकली जानवास थे काउन eligible option adult member हों देया केंदा of only the schedule caste थे schedule tribe देही राइट हो गया दूसरा केंदा भी ओही जड़े blow poverty line अले जा सागे याणि BPL दे अंडर हो देया इस तो बाद आगया भी ओहो adult member जड़े household of all backward communities आ गया चौथा आगया all adult members of any household राइट आते all of these आगया बेसिकली एदे वच कोई भी category नहीं है राइटा फिर discrimination आड़ा पाट आ जोग न सो कोई भी category नहीं है adult members of any household any household adult member of any household जीनू कम दी लोड़ा बेसिकली मनरे गाज दे वचा कम करो ठीक है सो एदा मतलब आगया पाई चौथा याने फोर्थ राइट एदा अंसर आ जावेगा next आगया dash is the fund dash is the fund which flows in the market to take advantage of high interest rates बेसिकली ओहो fund जेड़ा flow करदा market दे वेच्च high interest rate थे उन्हों आपा केडी money कहने है hot money नाम तो ही जिए high rate interest चकी फरदागा सो बेसिकली ओहो केडी money होगी hot money होगी डेफिनेशन सुन दियांगे बेंकिंग देवेच जड़ी आपा किसे theoretical portion देविच पढ़ देए बट अपा MCQ कर रहे है सो इन्हों नों maximum समझन दी कोशिश कर नहीं है इस तो बाद आपा गयल कर दिया which of the following defines open market operation open market operation बेसिकली किया open market operation एदे विचों केड़ी option याने के define कर साग दिया selling of currency by RBI दूसरा option is selling of guilt-edged securities by the government activities of CB registered brokers sale of shares of FII जाफर none of these बेसिकली किया कि open market operation बेसिकली कदों की हुन दागा पड़ना के जदों आएं कहलो भी market देविच जड़ा money दा liquidity दा फ्लोगा बेसिकली ओहो जिन्हों केंदों दे लिकोडिटी कहने अपा जदो market देविच जड़ा पैसा बेसिकली ज़ादा आजावी जदो inflation ज़ादा होएं दिया सिदी जगल मार्केट देविच पैसा ज़ादे होगा इंफलेशन ज़ादे होगी ता महंग आई नू रोकन वास्ते बेसिकली इस तरी कि दिना तुसी कहा साके दियों ता जड़ी यानि के government बेसिकली securities जो भी है shares बेसिकली bonds ज़ादे बेसिकली इन वेच दिन दिया ता के लोक उनना नो लेलेन ते उनना कोली दुबारा पैसा चले जावी यानि जड़ा पैसा मार्केट देवेच ओवर्फलो होए फरदा ओहो दुबारा तो फिरो दुर्म होजी यानि flow जड़ा ठीक हो जावे so selling of guilt as securities by government यानि की दूसरा अंतरा जोगा ठीक हो गया so ए है की हो गया ठीक हो गया पैसा मजगे so important है इस तो बाज एकर आप गाल करिये which of the following is related to green banking नाम तो ही जिमें पता लाग रहागा for example तुसी solar power plant कोई भी लगोना गा या solar energy ओ जड़ा कहने होने भी आज काल करें करो करी लाग रहे है so bank तो तुसी loan ले ना उस वास्ती ता green banking उनों कहांगे जाने कि जड़ा environment दिना रेलेटड right environment दिना रेलेटड़ा environment दिना अपना वधिया रेंदा गा pollute नहीं होंदा so green banking की दिना रेलेटड़ा so option दिवेच देखो development of forestry by bank नहीं financing of financing of environmental friendly project by bank यानि कोई भी environment दिना जो environmental friendly जिनू आप कहने basically ओ जेकर तुसी set up करना गा ता bank तो जेकर लोन लोंगे ता उनू आप green banking दा नाम दमांगे मेरे साव दिना चंगी दर सामजला आगया होगा इस तो बाद आगया इनना द विचो केड़ development expenditure दिना रेटड़ा which of the following is related to development expenditure development expenditure ओही गाला भी development नाम तो ही जी में पता लाग रहा है ता लोन बगार ही लोंगे तो उन्हों आप की कहांगे debt services डेट लोन ही हुँदा बेसिकली debt services बेसिकली उन्हों आप कहांगे development expenditure दिना रेटड़ा ओ expenditure जीदिना तुसी development कार देऊ आप लोन लेने होम लोन लेले फलाना तेओ कई याणि के जो वी आप चीज़ां बनोन वास्ते अपने development वास्ते आप लोन विगरा लेने एनू ओस तरीक के दिना अलसाम साकते हुद मेरे पड़ा होंदा है तरीका अगा तांके तो आटे दुमाग देवेचे खाने चीज़ां पैयाण ते अनसर याद रहेजी right so debt services आप कहांगे इस तो बाद आगया in which year RBI was nationalized सोख़ईया है RBI यानि के Reserve Bank of India nationalized कदो होयागा उननी सो नंजा right याद रखना उननी सो नंजा इस तो बाद या गल करिये था in which year RBI ने aligned कर लेया MSF MSF दा मतलब क्यों दागा Marginal Standing Facility Marginal Standing Marginal Standing Standing यानि के Marginal Standing Facility Marginal Standing Facility RBI ने ननननन बेसिकली खदो कीता अदा अंसर आ जूगा 2-12 2-12 फैसिकली एननने Allianse कीता एक काफी इंपोर्या पर है याद रखना बहुत जादे Marginal Standing Facility Marginal Standing Facility कीया होन थोड़ा या समयात है न ज्यादा टेकनिकल जान दी लोडीनी यानि जिमें कोई बैंक का हो बैंक RBI तो लोन लेना चाहूँदागा तो उधी भी कोई लिमेट हूँदिया जिए बैंक कानू किसे नू पैसा चाहिए दा RBI तो उधी कोई लिमेट हूँदिया जिए हो लिमेट तो क्रोस हूँदागा तो RBI बेसीकली Marginal Standing Facility लाओ दिया तो इस तरीके नो एनो S3 के नो तुसी साम साग दिया राइट है तो Marginal Standing Facility इस तो बाद आगया जि मार्किट स्टेबिलाइजेशन स्कीम वाज इंट्रोडूश्डे विच यह स्टेटिक पॉर्शन आप बहुत इंपोर्डेंट है याद रखने ने सो एदा की अंसर आओगा सो एदा अंसर की आवेगा एदा अंसर आओज़गा Marginal Standing Scheme यानी MSS जिन्हों आपके ने है सो एदा जड़ा अंसर आज़गा पाई हो आज़गा तो आड़ा 2004 कि थे है 2004 इदा अंसर आज़गा बोस्ट मोस्ट इंपोर्डेंट Marginal Market Stabilization Scheme जड़ी इंट्रडूइस कीती गई हो 2004 देवच कीती गई बस आज़गा आज़गा ठीक हो गया Market नो stable करना basically जो में नाम तो ही समझा करो थोड़ा या कि Market Stabilization Scheme Market नो stable करना Market नो stable करना ठीक हो गया एस तो बाद होना आगया जी Imperial Bank फोन ती फोन ती फोन इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया वाज फर्स्ट स्टैबलिजड इन विच यर फोन इंपीरियल बैंक आज जकल आपन तो की कहने पड़वाँ SBI एदी हिस्ट्री बहुत इंप्जादेनी इंप्वर्टन है क्योंके हिस्ट्री बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन है राइट है ईंपोर्टन क्योंआ देखो शिद्य जी गल्लामे तो आण दास दागा थारांसो छेद वुश्याद बंद बैंक ओफ कलकत्ता जेकर पुछ्या जावे राइट होगे उस्तो बाद आजो थारांसो रा जाली देवीच وج़ः बंबेंक अव बंबे बंबे, बंबे, एस तो बाद आजो थारांसो तरताली देवेच, जदो बढ़या बैंक ओफ मदरास, ए चीज़ा इंपोर्टन बढ़ दिया, अगले तुसी कहों कि भी इंपेरियल बैंक देना तुसी यह क्यां दस्या, नियो कारना कोई क्या कारना की कारना देखो थारांसोचे देवच बैंक अफ कलकत्ता थारांसोचाली देवच बैंक अफ कलकत्ता थारांसोचाली देवच बैंक अफ बंबेर थारांसोचाली देवच बैंक अफ बंद्रास तिनन् सोबएक बन गिया यानि 1901 द अंसर आज़ूगा इंपिरियल बैंक बन गिया फस्ट बैंक अपना इंपिरेल बैंक है बहुत ही जाद है है सो एश बढ़े हैं उन्नी सो 1 की जय बंड़ाए ना ने सो अ इंपीरिल बेंक बने उन्ठिया नीस पर आउश गया ने शल होगे डाउन में त्रो थे अवाज किते चली ना जावें चलो देख दिया इस त्वाद अगर जे डैश डैपिक्ट्स इनवेस्टर्स हुआर अप्टिमिस्टिक हुण देखो शेयर मार्केट देवेच बहुत तरह देबंदे मेल देया ते उन्हानू किसे नाम नल बलाया जादा तुसी अभी एक बचन दी बेग बॉल फिल्म देखी हुग जाओ हर्शत मैता जड़ा बेसिकली स्टॉक जड़ा पैसे लौदा सी शेयर मार्केट देवेचे बड़ा उन्हें का पलिव गयरा कीते हैं यानि के उन्हें बहुत जादी अमीरी भी देखिया शिद्धी जी गला राइट है सो बेग बॉल ओ फिल्म दा नाव क्यों रख्या गया बेग बॉल किसे ने सोच या ओ बेग बॉल ओ बेग बॉल दा मतलब गया आहां बॉल टर्म है जड़ी एहें स्टॉक मार्केट दी टर्म है यानि जड़ा बंदा बहुत जादे अप्टिमिस्टिक है जड़ा हमेशा पॉजिटिव सोच अप्टिव ओफ दौ्टॉकक मार्कित अंड बिव एबॉल आपवर्ड आपवर्ड क्रेंदि मार्कित यानि के मार्केट अपजाओगी यानि भी मार्कित आप जानी ही जानी या थाстранतो ऑुहौफ ऑंप्टिमिस्टिक यानि ओधिव मंदेनों आपकी करने बॉल बॉल ते जेड़ा फिर अब शेक बचन सीगा फिल्म देवेच होता बिग बॉल सी होता बहुत जाद अप्टिमिस्टिक सी राइट है तो इससे करके उस फिल्म दा नाम भी बिग बॉल रख्या गया चीजा इंपॉल बन दिया याद रहे जुगा जेड़ा ऑप्टिमिस्टिक होवी उन्हों आपकी करने बॉल राइट हो गया इस तो बाद थोड़े थोड़े होर होर वर्ल्ड जान लो जिनना जिननों केहा जान यानि एख पैसिमिस्टिक हो जो अप्टिमिस्टिक होवी उन्हों जो ज्यटा करना जो जळा चांपॉल थोड़े काट थोड़े थोड़े डी रखिद म फो जान मैं डरी हो की वाधिर नहीं होर तो यार मेरा क यार रिख जावे दिन्दा है टिपिकली जड़ा सोचता है कि किते डाउन ना चले जानता उन्हों अपकी कहांगे बेर राइट सो याद रिखना कि बुल होगा तो अप्टिमिस्टिक बेर होगा जड़ा डर जान्दा ते शौर्ट शौर्ट सेल्ज एट जड़ा है कि असेट नूं वेज दिन् होगा मैं फैश्ट्री देवाच पढ़ा या छो तुसी पता नहीं घर तो पड़िया रसी की नेन्हीं पड़िया क तहां किन्य किसेट कीविया किन्या की तैन लूं गरीं इंटैटिख शूर्ट ऑफवरिंग स्टाट पंवरीं कॉत्पर्वतिया अपने शेर बाय कर ले तो जदो वह लेस्ट दे वेचे लगन लग दिया नालदी नालदी वेचते यानि कि थोड़ा ज़ा तुसी आय कहा शाकते हैं यानि कि जदो एक वारी जड़ा यानि कि जटे शेर बेसिकली ज़ा अनिशियल पब्लिक ओफरिंग जिमें करने ना भी जदो लागदी लागदी यानि पता लागदा कि हाँ एथे अपना शेर्याय के खरीद सकते हैं तव यानि कि नाल दनल खरीद के उन्नाक भीडे उन्हान सेल करते हैं जड़ो नाल्दी नाल कोई stock उलेट कर दिया तो नाल दी नाली उन्हों तुसी वेचता, राइट है, एकता स्टोर करके राखे ता वियनू अपा देखांगी प्रॉफित देवेच जानदा, रेट महहें होंदिया, रेट सास्ते होंदिया, आप महहें देवेच चांगी अपा शास्ते थे, एक त्रीक के नाओ नी सामझग right है so मेरे साव दिनल तुसी सामजी के होंगे stag, तीसरा option है stag right होगा, so bull होगया, bear होगया stag होगया, इस तो बद pig आओगा उन सूर केड़ा होंदा है, सूर जड़ा होगा जड़ा मूर्ख होगा ठीक है, so pig केड़ा होंदा है pigs, यानि येदा अंसर होगा pigs, pig केड़ा होगा, are those are ones who burn their fingers, burn their fingers and lose money in the market burn their fingers idiom आगया, burn their fingers जड़ा के मननों आएं केलो जादे ही, जादे ही आएं केड़ा बद जू काट जू, बद जू के काट जू तुसी एक सैरू खान दा एपिसोड शीगा करोड़पती, ओधेविच पुछा यान दा के लोधी वांच दा संस्थाप कॉंड शी अपने शायद मुंडाब पंजाब दा सीगा जड़ा अंसर दे रहा सीगा ते ओ, करिया वे, तुसी वीडियो चेक भी करो, YouTube तो तो नो मिल जूगी तो उन्हों करन दुद्र हांच दसो भी ही फाउंड़ते दा का द ए lie दा सीगे भालमो लुदयी लोधी, पैलमो लुदय, ऐभ्राहं मो लुदय सिकंद मुदय gültee अलो गिए बिसीगली होँ कण्फू जोग ओन्फिजेंस थे वी आखएंदा का confidence रखो, confidence किसे भी अग्जाम देविच, confidence lose नहीं करना, pressure देविचा कि अपा paper गल्त करेंदे, बस उत्थे मार खायांदे, बाकी pressure कई चाले लेंदे, कई नहीं चाले लेंदे, यह अपनी अपनी तरीके है, right, so burn their fingers and lose money in the market, उन्हों अपा करने, pigs यानि के सूर हो गया, एक तरीक बहुत चलाक होगे, चलाक की दिनार काम करें, group of investors that may employ tactics, tactics दे मतलब बहुत तरीके, चलाक की यंगों चालदा, to drive companies stock into the ground by selling the stock shop, बड़ी चलाक की दिनार, जड़ा, बहुत ज़्यादा दमाग लओंदा होगे, right, उन्हों आपा करने है, जी वॉल्फ, वॉल्फ, राइट होग तोसी नहीं छड़ोंगे, मेरे बेल, यो, चलो, होनमा तोने जानकर देदेना कि application देवाच 15 गास तक offer चाल रही है, पाई, 15 गास तक तो आड़े 50% off, लार होगे, बहुत सारे course आज़े मैं 9 लांच कीते है, उन्ना थी, right, नहीं तो अल्रेडी होगे, 15% off, लार रखे है, सो जाके देखो, चेक करो, मेरे साव दिनल तो आणनों पता लागे जूगा, right, so एहें काफी चीज़े important बन दिया, 15 गास तो पहला पहला course लेलो, बहुत सारे course लांच कीते होया, वीडियोज बगरा तो आणनों मेल जान गिया, application करो, install, race academy official दी, play store ते बाकी share बगरा करो, maximum तो ईन गोवद्नी के स्कीम, छेक कि नहीं हागी, जनमे के पहली पहली PM तो ही पता लाग़े हैगा, राण मांत्री फसल बीमाव योजना, sup पे प्रदा आनमंत्री फसल बीमाव योजना, एथा हागी यहा, एजन्तंू बाद आणमंत्री जीवन जोती बीमा योजना, यहें हमन पेंशन योजना अटल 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 पेंशन योजना बहुत जादी इंपर्णेट है पर दा आनमंत्री जीवन भीमा जोजना बेसिकली इंशोरंस दिता जान्दागा इस स्कीम दे द्वारा गवर्मेंट द्वारा इस एसोशेटेटेड विच आफ द फॉलविंग सो बेसिकली ठारा तो पंजाव साल तक यानकी जड़ा हुंदा इह तुसी जड़ा हैगा इह यानकी हुंदा ठीक है ठारा तो पंजाव साल ते एस ग्रूप पलन जित्ता जान्दा जीवन भीमा जोजना ठीक है तो यह काफी इंपरन बन दागा सरक्षा भीमा जोजना जड़ें पंजाव साल तो ते यह हालांके जड़ा तुसी पर मेल दिया बेसिकली से एना स्कीम द्वारा सो ओधे वचे डिटेल बान दिया इंडस्ट्रियल प्रमोशन हो चंगी तर अपड़ा हुए अप्लिकेशन देविच यह करो देखना चाहा होता है अप्लिकेशन चाहा साख देओं चलो खेर by whom micro finance development and equity fund equity fund जड़े maintain कीते यहांदे कीते दवारा कीते यहांदे कीते दवारा कीते यहांदे नबार दवारा काफी जड़े एदा अंसर लहोंगे साइट ते तो आनू गूगल बगराते भी एह एंसर मिलूगा बाट एदा अंसर नबाड है ओफीशियल नबाड दी साइट ते जाके ही देख लेओ तो आनू एहे जड़ा हैगा बेसिकली यहे टॉपिक ही मिल जूगा के नबाड दी अंड रहो दागा ठीक है सो माइक्रो फि नबाड दी फूल फॉल फॉरम जुरू याद रखने नबार दी पहली गलता जडी अस्टेबलिश्मेंट कदू हुए हो हूँ हुए हुए उन्नी सोब्यासी सेब भी सेब्य याद रख्यो सेब्यू निसोब बन में राइट जड़ा कि स्थेरूटी एक्सेंज बोड इंड र्रॉरल डिवेल्पमेंट रॉरल हए गया चर्णर करनने टो जैङ है बहुत इंपर्णेट है चलो, currency swap is an instrument to manage cash flow in different currencies, ठीक है, so different currencies देवच, cash flow, आपा currency swap basically कहने है, right हो गया, इस तो बाद आगा जी, which one of the following is the regulator of the credit rating agency in India, credit rating, credit rating आपा किते है, सेबी देवची देख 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 सेबी दा हेड़कोर्टर किथे है, मुंबगई देख, सेबी दा फोन यार, फोन ते फोन सेबी दा हेड़कोर्टर जेड़ा ओँ किथे है, मुंबगई हाँ एँ जड़ी सेवी दी कहल कर रहे हैं थी फाउंडेशन येर जड़ा है गया पाई एदा 1992 देशा ठीका सो एकाफी इंपोर्ण है सेवी दी फोल फर्म तो अनु पता होगी याद ही करने पहनगे होर कोई हल नी मैं होनो थे पढ़ लग जाँ पढ़दे पढ़दे बहुत टाइम हो जुगा टेलीग्राम ते जाओ टेलीग्राम इंस्टाल कर लो रेस अकेडमी उफीशल उथे जावड़ो तो आनू एहे PDF उथे मिल जूगी नहीं एप्लिकेशन इंस् याद करन दी लोड नहीं बस दो दो तरन चार चार वारी पढ़के जाना अपने आप ऑप्शन देखके याद आ जूगा राइट है इंपोर्टेंट है बैंक नेम ते जिन्ने भी बैंका में नावदी नल सारे बैंकां दी देती आ तो आड़े प्राइवेट बैंक आगे ज झालर ने खिए स्थाथटेंग औ फिस दोगजा है बैंका कर दोश्क कर दोटाईगे जारी इंगर वाता है सव Region laboratory है रहने स्थाएवेट जने हूज कर के नहूँंता चाहां है। कि हालो को है ऐगर नहीं ठीक है खर एक्सिस बंको गए डेफ मेंक डूर। फोकी सब्सक्राइब किलिए firаюсь कि आपका ठीक सुर। में घू जर cultura एपका कॉइंद को सबस्क्राइब। बाथ मजशी सने पुछ है इना जड़ी गऑड मरत कुछ यदा वाल मिलके बनाई हुई है ठीक है इसे तरीके नाल तो ड़ा जड़ा कोशन हो आज चल रहाप पुछी गई है तो ड़ी चल रहाप जड़ी HDFC द्वारा ठीक है एसे तरीके नाल ड़ी लाइट आभी पेपरांद में चाहा है करूर वैसे बैंक हालांके सारे तुसी पढ़ने है ठीक है तो यह काफी इंपॉर्ण जिमें एम पावर अलाहाबाद बैंक है राइट सुपा ही यह जेकर डाटा त्यार किता जानद है थोड़ी फसल्टी वास्त ही है ठीक है एम पावर अलाहाबाद बैंक हो गया रहे एस तरह नाल फ्रीडम आ गया गो मोबाइल पलास रहे जी ता बढ़ा वदिया चार पंजवार यह नों पड़के जरूर जानागा एससे तरी किदना नेम आफ दया पजिमें उबर फोर ट्रेक्टर्ज अग्रिकल्चर मिनिस्ट्री ने कीता गया होने मनिस्ट्री दिना रलेटर आ गया पहला बैंक दिना रलेटर सी गा होने केड़ी मनिस्ट्री ने केड़ी एप लॉंच कीती है पुछा जा सकता गया जिमें रेल कुंब सेवा नौर्थ सेंट्रल रेलेव ने कीता गया रौशनी आईटी रोपर ने कीता गया डिकी को बहुत वार पुछा गया चनई पुलिस बहुत मशूर कॉश्चन रहा है राइ अब देर होती है आप और नवी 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 वीडियों मिल दे रहांगे बाबा नानक महर करे ते कॉपरेट बैंक वास्ते बैंकिंग वेरनास दी कोई में का आटाउन देंदा नहीं हर रोज लेक्चर आऊगा सोबा करांट फेरा बहुत कोशा ते बाकी एप्लिकेशन क और इंस्टाल बहुत कोशा ते चाल रहागा बहुत त्रीके दिनाल ते बहुत वदिया त्रीके दिनाल पड़ा आया जानदा गा राइट थैंक यू वरी मच बाबा महर करे बाइबाइबाइट टेक कियर